फ्रेंड्स, आप देख सकते हो कि इस Scooter का जो Kick lever है ये पूरी तरह से जाम हो गया है। Kick lever इतना जाम हो चुका है कि ये बिल्कुल नीचे नहीं जा रहा है, पूरा जोर लगाने पे भी Kick lever नीचे नहीं जा रहा है। इस Scooter में आप देखो कि Kick lever नीचे तो जा रहा है, लेकिन क्या हो रहा है कि नीचे जाके वो जाम हो जा रहा है, वो वापस नहीं आ रहा है, किक काम यहाँ पे भी नहीं कर रहा है। Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, जो लोग इस चैनल को पहले से फॉलो कर रहे हैं उन्हें अच्छी तरह से पता होगा कि इस चैनल पे मैं bike, scooter, scooty इन सब का सेफ्टी हो गया, मेंटेनेंस, सर्विसिंग, टेक्नोलॉजी, इन सब के ऊपर में जो बड़े बड़े मेजर इश्यूज होते हैं इनके ऊपर मैं वीडियो अपलोड करता हूं। साथ ही इस चैनल पर मैं बहुत सारी छोटी छोटी और इंपॉर्टेंट बातें भी आपको बताते रहता हूँ। और आज के इस वीडियो का टॉपिक बिल्कुल ऐसा ही है। देखो, कल मैं मार्केट गया था, वहाँ पर एक बंदा काफ़ी लंबे समय से अपना जो Scooter है उसे सेल्फ से स्टार्ट करने की कोशिश कर रहा था। वो लगातार सेल्फ मार रहा था, लेकिन क्रैंकिंग हो ही नहीं रहा था और इंजन स्टार्ट नहीं हो रहा था। तो मैं उसके पास गया, मैंने उनसे कहा कि भाई किक से स्टार्ट करने की कोशिश कर लो, और उसने मुझे कहा कि भाई किक जाम हो गया है। तो फिर मुझे लगा कि भाई इसके ऊपर मैं अपने व्यूअर्स को बताना चाहिए और किक जाम नहीं हो bike scooter का, इससे जुड़े मैं आपको टोटल तीन पॉइंट, तीन बहुत ही बेसिक बातें बताने वाला हूं जो कि आपको फॉलो करने चाहिए। तो आगे इस वीडियो को पूरा देखें। साथ ही अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा ले। अब फ्रेंड देखो, मोस्टली जो किक जाम होने का शिकायत है ये Scooter Scooty में देखने को मिलता है। हालांकि bike का किक भी जाम होता है, लेकिन ज्यादातर ये Scooter Scooty में होता है। अब देखो, टेन परसेंट ही केसेस ऐसे होते हैं जहां पे जो कंप्लीट किक का मैकेनिज्म होता है, जो किक के लिए गियर को वगैरह को दिया जाता है और बाकी के अटैचमेंट्स को दिया जाता है, तो किसी ना किसी एक पार्ट के या एक से ज्यादा पार्ट के खराब होने की वजह से, मैकेनिकल फेलियर होने की वजह से किक जाम होता है। ये बहुत रेयरली होता है। नाइंटी परसेंट केसेस में तो यही होता है, चूंकि काफी लंबे समय तक हम bike हो Scooter उसके किक को यूज नहीं करते और यूज नहीं करने की वजह से हो ये जाता है कि जो किक का कंप्लीट मैकेनिज्म है, किक का जो कंप्लीट पार्ट है, जो गियर वगैरह है, वहां पे डी ग्रीसिंग हो जाता है, वहां पे ग्रीस वगैरह जो है सूख हो जाता है, लुब्रिकेशन वहां पे हो नहीं पाता। काफी लंबे समय तक हम लोग किक को यूज नहीं करते तो गियर्स वगैरह क्या होते हैं, स्टक हो जाते हैं, ये जाम हो जाते हैं, इनका मूवमेंट होता ही नहीं है। और जब आप किक मारने की कोशिश करते हो तो किक से स्टार्ट होता नहीं है और कई बार यहाँ पे कॉर्जन लग जाता है, पार्ट जो है वहां पे जंग भी लग जाता है। अब इस तरह का प्रॉब्लम आपके bike या Scooter में नहीं आए तो आपको करना क्या है, तीन बहुत ही बेसिक सिंपल काम करना है। पहला काम आपको यह करना है कि एक सप्ताह में एक बार, सात दिन में एक बार, किसी भी टाइम पे आप वक्त निकाल कर एक काम करना कि भाई इग्निशन जो है चाबी को ऑफ ही रखना और जस्ट कम से कम पांच से लेकर दस बार लगातार अपने bike या Scooter के किक को मारना। इससे क्या हो जाएगा कि जब आप इस तरह से करोगे, एक सप्ताह में एक बार किसी भी टाइम में करोगे, तो इससे फायदा ये मिलने वाला है कि जो Kick lever है, बाकी की चीजें वो जाम नहीं होगी, यहाँ पे डी ग्रीसिंग का शिकायत देखने को नहीं मिलेगा। अंदर में जो ग्रीस वगैरह दिया गया है उनका जो लुब्रिकेशन है वो हो जाएगा, उनका मूवमेंट हो जाएगा, पार्ट्स का मूवमेंट हो जाएगा। और इसके बाद क्या होगा कि इन केस ऑफ इमरजेंसी, कभी इमरजेंसी आ जाए, आपको किक यूज करना है तो फिर आप देखोगे किक आपका सही से काम करेगा। तो एक सप्ताह में एक बार जस्ट पांच से लेकर दस बार लगातार आपको किक को मार लेना, ठीक है। अब दूसरा काम ये करना कि हालांकि आज के टाइम पे जो battery है वो बहुत बेहतर कंडीशन वाली है और जो self motor है वो भी अच्छा काम करता है, तो कोई दिक्कत नहीं कि आप लगातार सेल्फ से स्टार्ट करते हो, फिर भी आप कोशिश करना कि सप्ताह में एक बार कम से कम किक से अपने bike या scooter, अगर bike में किक दिया गया तो bike में, और अगर scooter में किक दिया गया है तो आप bike और scooter को किक से जरूर से स्टार्ट करें। ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब आप किक से स्टार्ट करोगे इंजन को तो उससे भी जो मैंने आपको पहले पॉइंट में बताया सेम वही सारी चीज़ें होंगी और जो गियर्स वगैरह और बाकी की चीज़ें, बाकी की जो अटैचमेंट है वो स्टक नहीं करेंगे, डी ग्रीसिंग का शिकायत देखने को नहीं मिलेगा, ग्रीस का जो लुब्रिकेशन वगैरह वो हो जाएगा और इससे भी आपको फायदा देखने को मिलेगा। तो एक सप्ताह में आप एक बार जरूर से किक से अपने इंजन को स्टार्ट जरूर कर ले, ठीक है। अब जो थर्ड आखिरी पॉइंट है वो ये है कि एक साल में एक बार, और अलग से आपको नहीं कराना, जब आप सर्विसिंग कराओ, ठीक है, तो एक साल में एक बार सर्विसिंग कराते वक्त आप मैकेनिक को जरूर से यह कहना कि भाई जो किक का चैम्बर है उसे बाहर निकाल के जो Kick lever और बाकी का जो किक का अरेंजमेंट है वहां पर जरूर से ग्रीस डाल दे, वहां पे ग्रीसिंग कर दो और उसके बाद लगातार पाँच दस किक मार दो आप, इससे बहुत हद तक आपको फायदा होगा। कोई जरूरी नहीं कि आप हर एक सर्विसिंग कराओ, अगर हर एक सर्विसिंग में ये हो जाता तो बहुत अच्छी बात है, फिर भी कम से कम एक साल में एक बार जरूर से आप जो Kick lever और बाकी के जितने भी यहाँ पे अरेंजमेंट्स वगैरह को दिया गया, गियर को दिया गया और बाकी जिस तरह का भी आपका bike जिस भी कंपनी का scooter वगैरह है उसके अकॉर्डिंग अलग अलग अरेंजमेंट होता है। खैर वहां पे ग्रीस को डालना बहुत जरूरी होता है। अक्सर ये देखा जाता है कि इसे लोग मिस कर देते हैं, काफी लंबे समय तक वहां पे ग्रीसिंग वगैरह को डाल ही नहीं जाता और इससे भी क्या होता है कि किक जो है वो स्टक कर जाता है, किक जाम हो जाता है। जस्ट ये बेसिक तीन पॉइंट्स जिन्हें अगर आप फॉलो करोगे बहुत ही आसान है, तो इससे आप देखोगे कि काफी लंबे समय तक आपका जो bike और scooter का जो किक है वो अच्छी तरह से काम करेगा और इन केस ऑफ इमरजेंसी आपका ये काम में भी आ जाएगा। तो उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा ले। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.